सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे इस चैनल super nerd में। आप तुम लोगों को पता ही है, मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बात किया था मार्वल कॉमिक्स के सबसे बेस्ट साइड किक्स के बारे में, और जब साइड किक की बात निकल के आती है तो अपन डीसी के कैरेक्टर्स को कैसे छोड़ सकते हैं, क्योंकि डीसी के अंदर हमने एक से बढ़कर एक वेल रिटर्न और कह सकते हो कि आइकॉनिक साइड किक्स देख रखे हैं, और आज की इस वीडियो में अपन उन्हीं के ऊपर नजर डालेंगे। आज की इस वीडियो में मैं डीसी के ही top 10 best sidekicks की बात करने वाला हूँ जो हमें कॉमिक्स के अंदर देखने को मिले हैं। सो ये वीडियो सच में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। So without wasting any more time चलिए शुरू कर लेते हैं आज के इस अमेजिंग वीडियो को। नंबर 10, एक्वालैड। अब अगर देखा जाए तो गार्थ हमें बेसिकली एटलांटिस के ही एक इरेगुलर लॉस्ट ट्राइब का पार्ट देखने को मिला था, जिसके बर्थ के टाइम ही कह सकते हो कि कुछ रिचुअल्स के थ्रू उसकी पावर्स को बाउंड किया गया था, सील किया गया था। इवेंचुअली गार्थ की कह सकते हो कि मुलाकात होती है एक्वामैन से, और वो उसे एक स्पेसिफिक मिशन के दौरान उसे रेस्क्यू करने में हेल्प करता है, जिसके बाद ही आगे चल के एक्वामैन ने गार्थ को अपना साइडकिक बनाया एंड then हम कॉमिक्स में गार्थ को एक्वालैड के नाम से जानने लगे। करेंटली कॉमिक्स के अंदर गार्थ को हम टेम्पेस्ट के नाम से जानते हैं, जो कह सकते हो कि सेकंड सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एटलांटियन निकल के आता है और टीन टाइटन्स का एक प्राइम मेंबर भी है। बट जब हमें एक्वालैड या तो कहो गार्थ बेसिकली एक्वामैन के साइडकिक के तौर पे देखने को मिला था, तब हमें इनके एडवेंचर्स काफ़ी ज़्यादा यूनिक किस्म के और कह सकते हो कि आइकॉनिक देखने को मिले थे। एंड ओवरऑल अगर देखा जाए तो गार्थ जो है यंग जस्टिस वाले एक्वालैड जितना पॉपुलर तो नहीं है, बट खुद एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और आइकॉनिक साइडकिक निकल के आता है। Number 9, Jimmy Olsen. अब जिमी ओल्सन बेसिकली हमें डेली प्लैनेट के अंदर ही एक फोटो जर्नलिस्ट के तौर पे देखने को मिला था, जो क्लार्क केंट और लुइस लेन का काफ़ी अच्छा फ्रेंड रहता है। बट इवेंचुअली आगे चल के उसी तरीके से वो कह सकते हो कि सुपरमैन का भी एक काफ़ी अच्छा पार्टनर बनते हुए हमें नजर आया। And through time comic writers ने जिमी ओल्सन को ऑफिशियली सुपरमैन के एक साइडकिक की तरह एस्टैब्लिश किया, जहां बेसिकली अगर देखा जाए तो जिमी ओल्सन के पास किसी भी तरह की कोई एबिलिटीज़ मौजूद नहीं है। ऑब्वियसली वो एक नॉर्मल ह्यूमन है, एक नॉर्मल जर्नलिस्ट निकल के आता है, बट सुपरमैन के एडवेंचर्स में उसका काफ़ी बड़ा हाथ रहा है। जहां अगर देखा जाए तो काउंटडाउन और न्यू क्रिप्टॉन जैसी स्टोरी आर्क्स के अंदर जिमी ओल्सन का हमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल देखने को मिला है, जिसकी वजह से जिमी ओल्सन एक बहुत ही ज़्यादा फैन फेवरेट और आइकॉनिक साइडकिक रहा है DC Comics के अंदर, और इसी वजह से वो इस लिस्ट में मौजूद है। नंबर 8, बार्ट एलन। अब कॉमिक्स के अंदर हम बार्ट एलन को इम्पल्स के नाम से भी जानते हैं, जो बिलोंग करता है थर्टीथ सेंचुरी से, जो बेसिकली फ्यूचर से प्रेजेंट में आता है। और बार्ट एलन हमें हमारे बैरी एलन के ग्रैंडसन के तौर पे देखने को मिला है, जहां बार्ट बेसिकली टीन टाइटन्स को ज्वाइन करता है और हमें वॉली वेस्ट के फ्लैश के साइडकिक के तौर पे देखने को मिला है। अब बार्ट एलन एक काफ़ी लाइकेबल कॉमिक बुक कैरेक्टर है, उसकी पर्सनालिटी लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद है, और इसी वजह से बार्ट एलन और वॉली वेस्ट के जितने भी हमें एडवेंचर्स, जितने भी कॉमिक्स हमें देखने को मिली है, जहाँ ये दोनों ही कैरेक्टर्स एक साथ काम करते हैं एज साइडकिक एंड मेंटर, वो फैंस को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो इस बात में कोई भी शक नहीं है कि बार्ट एलन यूँ तो एक काफ़ी लाइकेबल कैरेक्टर है, लेकिन एज अ साइडकिक भी वो हमें काफ़ी ज़्यादा शाइन आउट करते हुए नजर आया है throughout different comic book series.
Number seven, Donna Troy. अब डोना ट्रॉय भी DC Comics की एक काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर साइड किक निकल के आती है और ओवरऑल एक काफ़ी ज़्यादा लाइकेबल कैरेक्टर है, जहां डोना एक्चुअल में एक ऑर्फन रहती है जिसे बेसिकली रेस्क्यू किया था डायना यानी कि हमारे वंडर वुमन ने, और बेसिकली वो उसे पैराडाइज आइलैंड लेके जाती है एंड then eventually वहाँ डोना ट्रॉय जो है अमेजॉन के कॉम्बैट ट्रेनिंग्स और फिजिकल एट्रीब्यूट्स के बारे में सीखती है। देन आगे चल के पर्पल रे के मदद से उसे कह सकते हो कि बाकी अमेजोनियन जैसी ही एबिलिटीज़ मिलती है, जिसके बाद ही डोना ट्रॉय हमें काइंड ऑफ वंडर वुमन के एक साइडकिक के तौर पे देखने को मिली थी एंड इवेंचुअली वो आगे चल के टीन टाइटन्स का भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट बनती है। तो बेसिकली अगर देखा जाए तो वंडर वुमन के तरह ही हमें डोना ट्रॉय एक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल अमेजॉन के तौर पे देखने को मिली थी और वंडर वुमन के अंडर डोना ट्रॉय के कैरेक्टर को बहुत ही ज़्यादा फैंस ने पसंद किया। इवेंचुअली ये आगे चल के वंडर वुमन का टाइटल भी लेती है और इस बात पर कोई भी शक नहीं है कि ये काफ़ी ज़्यादा आइकॉनिक साइड किक रही है। Number six, super boy. अब DC Comics के अंदर हमें दो सुपर बॉय देखने को मिले हैं और वो दोनों ही काइंड ऑफ सुपरमैन के साइडकिक के तौर पे अपीयर हो चुके हैं। पहले बात करते हैं हमारे original super boy Conner Kent की। तो सुपरमैन के डेथ के बाद बेसिकली सुपरमैन और लेक्स लूथर के क्लोन को क्रिएट किया गया with Kryptonian and human DNA, जिसे हम कॉर्नर के नाम से जानते थे, और उसने सुपर बॉय का टाइटल लिया। स्टार्टिंग में वो टीन टाइटन्स का मेंबर था और फैंस ने इस कैरेक्टर को बहुत ही ज़्यादा पसंद किया, specifically because of his personality. But आगे चल के जब सुपरमैन कॉमिक्स में रिटर्न आया तो सुपरमैन और सुपर बॉय के बीच में हमें काफ़ी अच्छा खासा रिलेशनशिप देखने को मिला, लाइक मेंटोर एंड साइड किक, जिसकी वजह से ही कुछ टाइम के लिए सही लेकिन सुपरमैन के साइड किक के तौर पर हमें कॉर्नर केंट देखने को मिला था। नेक्स्ट हमारा सुपर बॉय निकल के आता है जोनाथन केंट, यानी कि सुपरमैन और लुइस लेन का बेटा, जो करेंटली सुपर बॉय हमें देखने को मिला है डीसी के अंदर। एंड इवेंचुअली क्योंकि ये सुपरमैन का बेटा है तो इसी वजह से इनके बीच हमें वो सन और फादर वाला रिलेशनशिप तो काफ़ी अच्छा देखने को मिलता ही है, लेकिन साथ ही साथ इसी वजह से सुपरमैन ने इसे पर्सनली भी ट्रेन किया है और उसी बेसिस से इनडायरेक्टली ही सही लेकिन जोनाथन भी सुपरमैन के साइडकिक के तौर पर हमें अपीयर होते हुए कॉमिक्स में नजर आ चुका है। और ये दोनों ही कैरेक्टर्स बहुत ही ज़्यादा आइकॉनिक हैं और दोनों ही कैरेक्टर्स इस लिस्ट में अपनी पोजीशन डिजर्व करते हैं। Number five, super girl. अब सुपर गर्ल इंडिविजुअली भी एक काफ़ी आइकॉनिक कैरेक्टर निकल के आती है, जहां वो बेसिकली हमारे सुपरमैन की कज़न है, आर्गो सिटी की लास्ट सर्वाइवर रहती है, जिसकी पर्सनैलिटी हमें काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव किस्म की देखने को मिली है, जिसके बारे में मैं ऑलरेडी काफ़ी सारे वीडियोस में तुम लोग को बता चुका हूँ। और बेसिकली अगर देखा जाए तो सुपर गर्ल उन कैरेक्टर्स में से एक है जो ह्यूमंस को पर्टिकुलरली बहुत ही ज़्यादा हेट करती है, क्योंकि उसने क्रिप्टॉन के डिस्ट्रक्शन को कह सकते हो कि देखा है, एक्सपीरियंस किया है, और वो चीज़ कह सकते हो कि उसके ऊपर एक काफ़ी बुरा असर डालती है। एंड इसी वजह से इवेंचुअली कॉमिक्स में सुपर गर्ल को सुपरमैन ने काफ़ी टाइम तक खुद के साइडकिक के तौर पे ट्रेन करके दिखाया है। जिस बेसिस से अगर देखा जाए तो सुपरमैन के हमें जितने भी साइडकिक्स देखने को मिले हैं उन सभी में सुपर गर्ल सबसे ज़्यादा बेस्ट और आइकॉनिक निकल के आती है, क्योंकि इसकी कैरेक्टर राइटिंग बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। इसके कैरेक्टर आर्क जिस तरीके से हमें डिफरेंट डिफरेंट कंटिन्यूटी के अंदर देखने को मिले हैं वो इस कैरेक्टर को बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन दिखाते हैं और इसी वजह से ये एक बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त किस्म की डीसी साइडकिक निकल के आती है।
Number 4, Roy Harper. तो रॉय हमें डीसी के अंदर ग्रीन एरो के साइड किक के तौर पे देखने को मिला था, जिसे कॉमिक्स में हम स्पीडी के नाम से जानते थे। देन उसने आर्सेनल की identity Lee and then red arrow की। रॉय बेसिकली ऑलिवर क्वीन को बहुत ही ज़्यादा आइडोलाइज करता था और उसने भी खुद को आर्चरी में काफ़ी ज़्यादा ट्रेन किया, जिसके बाद ऑलिवर ने उसे नोटिस किया और खुद के विंग के अंडर लिया, जिसके बाद से ही हमने रॉय हार्पर को ग्रीन एरो के साइड किक के तौर पर देखा है। और ये कॉमिक्स के one of the most iconic sidekicks in general में से एक निकल के आता है, जहाँ इवेंचुअली आगे चल के ये खुद के पैरों पर खड़ा भी होता है, यंग जस्टिस को भी ज्वाइन करता है और हमें एक काफ़ी ज़्यादा ईगोइस्टिक टाइप कैरेक्टर के तौर पे देखने को मिला है, जिसे फैंस ने बहुत ही ज़्यादा पसंद किया। And this is one of those scenarios where I like the sidekick more than the mentor. तो हाँ, मुझे पर्सनली आर्सेनल का कैरेक्टर ग्रीन एरो से काफ़ी ज़्यादा पसंद है, बट ओवरऑल अगर देखा जाए तो फैंस भी इस कैरेक्टर को बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। एंड ओवरऑल हमें रॉय हार्पर एक काफ़ी ज़्यादा आइकॉनिक साइड किक के तौर पर देखने को मिला है, जो DC Comics का पार्ट है। Number 3, Harley Quinn. अब हार्ली क्विन के कैरेक्टर से तुम सभी काफ़ी अच्छे तरीके से फेमिलियर हो, जो हमें जोकर के साइड किक और लव इंटरेस्ट के तौर पे देखने को मिली है। हार्ली को ओरिजिनली कॉमिक्स में क्रिएट नहीं किया गया था, बल्कि इसे क्रिएट किया गया था बैटमैन के एनिमेटेड शो के अंदर, और वहाँ इस कैरेक्टर को बहुत ही ज़्यादा पसंद किया गया क्योंकि इस कैरेक्टर की राइटिंग बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी और लोगों को जोकर और हार्ली का डुओ बहुत ही ज़्यादा पसंद आया, जिसके बाद से ही हार्ली क्विन हमें लाइव एक्शन और बेसिकली कॉमिक्स के अंदर भी देखने को मिल चुकी है। और तुम सभी इस कैरेक्टर के मैडनेस को काफ़ी अच्छे तरीके से समझते हो। हार्ली क्विन बेसिकली जोकर की एक काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पार्टनर रह चुकी है और जोकर के साथ काफ़ी सारे उसके पागलपन, उसके काफ़ी सारे गजब किस्म के प्लान्स में उसका साथ दे चुकी है। एंड इवेंचुअली जोकर ने हार्ली को पर्सनली ट्रेन भी किया है, जिसकी वजह से जोकर के साइडकिक के तौर पे हमें हार्ली काफ़ी ज़्यादा लंबे टाइम तक देखने को मिली थी। भले इन दोनों ही कैरेक्टर्स के बीच का रिलेशनशिप हमें बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक देखने को मिला हो, बट वो चीज़ उसे और भी ज़्यादा मेनेसिंग बनाता है और इसी वजह से हार्ली एक काफ़ी आइकॉनिक साइडकिक निकल के आती है। Number 2, Wally West. अब वॉली वेस्ट भी एक काफ़ी आइकॉनिक डीसी कैरेक्टर निकल के आता है, जिससे उसकी एबिलिटीज़ बैरी एलन की तरह ही उसी सेम लाइटनिंग बोल्ट से मिली जो स्पीड फोर्स वॉल से कनेक्टेड है। बेसिकली अगर देखा जाए तो वॉली वेस्ट को उसकी एबिलिटीज़ मिलने के बाद वो किड फ्लैश की आइडेंटिटी लेता है और फ्लैश यानी कि बैरी एलन ने उसे खुद का साइड किक बनाया, जिसके बाद आगे चल के हम वॉली वेस्ट को टीन टाइटन्स का पार्ट बनते हुए भी देख चुके हैं। अगर देखा जाए तो बैरी एलन और वॉली वेस्ट की जितनी भी हमें जर्नी देखने को मिली है, कैरेक्टर आर्क जो इनका देखने को मिला है एक साथ, जो मेंटोर और साइड किक का रिलेशनशिप देखने को मिला है, वो कॉमिक्स में बहुत ही ज़्यादा आइकॉनिक है। इतना ही नहीं, बैरी एलन के मरने के बाद वॉली वेस्ट ने फ्लैश की जगह भी ली, उसकी आइडेंटिटी भी ली और कॉमिक्स फैंस के बीच में ये आर्ग्यू होता रहता है कि वॉली वेस्ट और बैरी एलन में बेटर फ्लैश कौन है। तो तुम समझ ही सकते हो कि वॉली वेस्ट का जो कैरेक्टर आर्क है वो थ्रू आउट कॉमिक कितना ज़्यादा हाईली जो है पीक किया है और उस बेसिस से देखा जाए तो ये कैरेक्टर एक काफ़ी आइकॉनिक साइड के तौर पर भी हमें देखने को मिला है। एंड पर्सनली ये मेरा फेवरेट फ्लैश है कॉमिक्स में। Number 1, all Robins of Batman. अब मैं बैटमैन के मोस्ट ऑफ द रॉबिन्स को इस लिस्ट में सेपरेटली रैंक कर सकता था, बट उस वजह से ऐसा पॉसिबल होता कि काफ़ी सारे कैरेक्टर्स इस लिस्ट में नहीं आ पाते, तो इसीलिए बैटमैन के सभी रॉबिन्स को मैंने फर्स्ट पोजीशन दिया है। इस बात में कोई भी शक नहीं है कि रॉबिन प्रोबेबली फिक्शन का सबसे आइकॉनिक साइड किक निकल के आता है।
देखा जाए तो बैटमैन इंडिविजुअली वर्क करते हुए फैंस को पसंद है ही, लेकिन फैंस के बीच में ऐसे भी एक कह सकते हो कि फ़ैन बेस है, डीसी फ़ैन बेस है, जो बेसिकली बैटमैन को रॉबिन के साथ देखना प्रेफर करते हैं, क्योंकि बैटमैन और रॉबिन का जो डुओ निकल के आता है, जो इन दोनों कैरेक्टर्स के बीच के बीच में हमें पार्टनरशिप देखने को मिली है, जो मेंटोर और कह सकते हो कि साइड वाला रिलेशनशिप देखने को मिला है, फ़र्क नहीं पड़ता कोई भी रॉबिन हो, वो बहुत ही ज़्यादा आइकॉनिक है। डिक ग्रेसन से लेके डेमियन वेन तक, टिम ड्रेक से लेके कैली केली तक, जितने भी बैटमैन के रॉबिन्स रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त रहे हैं। कुछ ऐसे रॉबिन्स भी रहे हैं जो फैंस के बीच में ज़्यादा पॉपुलर नहीं हुए, कुछ ऐसे रॉबिन्स भी रहे हैं जिनकी राइटिंग उतनी ज़्यादा बढ़िया नहीं थी, लेकिन एक डिफरेंट कैरेक्टर आर्क के बाद वो कैरेक्टर्स काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो गए। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो मेरे नज़र में तो जो रॉबिन का कैरेक्टर ओवरऑल हमें देखने को मिला है, जो रॉबिन की आइडेंटिटी डीसी में हमें देखने को मिली है, भले ही फ़र्क नहीं पड़ता कौन सा कैरेक्टर हो, वो फर्स्ट पोजीशन डिजर्व करता है लिस्ट में। सो गाइज ये थी video top ten best sidekicks को लेके जो हमें डीसी में देखने को मिले हैं। आई होप कि तुम्हें वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को अपना थम्स अप देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। चैनल पे कहीं से भी अगर नए आए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब भी कर लेना। मेरे Instagram और मेरे Anime Channel का भी लिंक तुमको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो मुझे वहाँ पर भी चेकआउट कर सकते हो। मैं मिलता हूँ तुमसे ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, stay tuned, StaY Awesome.